Good evening friends, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके साथ एक ऐसी क्रीम शेयर कर रही हूँ जो बॉडी और चेहरे दोनों पर हम यूज़ कर सकते हैं, जिससे मैं गारंटी देती हूँ कि सात दिनों के अंदर आपकी स्किन बिल्कुल टाइट हो जाएगी, ब्राइट हो जाएगी और बहुत ही सिंपल तरीके से हम बनाएंगे। आप भरोसा भी नहीं कर पाओगे कि हम इसे एक soap से बनाएंगे। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं कि हम इसे कैसे बनाएंगे और उसके बाद मैं बताऊंगी कि इसे कैसे अप्लाई करना है। सबसे पहले हम लेंगे चावल। एक मुट्ठी चावल को मैंने भिगो के रखा है, लगभग दो घंटे तक इसे भिगो के रखें क्योंकि अब गर्मी है तो दो घंटे बस है। उसके बाद इस तरह अच्छी तरह से वॉश करके फिर भिगो के रखें। उसके बाद हाथ से थोड़ा सा अच्छी तरह से मसलें, जैसे इस पानी में ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ चावल की आ जाए। चावल सदियों से कोरियन स्किन केयर का एक ऐसा पार्ट रहा है कि उनके चेहरे पर कभी न ही झुर्रियाँ आती है, न ही उनकी स्किन कभी लूज़ होती है। चावल स्किन को बिल्कुल टाइट ब्राइट का बनाता है, पिगमेंटेशन को दूर करता है। तो अब हम इसे छान लेंगे। हमें यहाँ पर चावल का ये पानी यूज़ करना है। बाकी के जो चावल है इसे आप चाहें तो ग्राइंड करके स्क्रब कर सकते हैं या फिर हम खा भी सकते हैं। अब हम लेंगे soap, कोई भी माइल्ड soap लें। मैंने यहाँ पर जॉनसन्स बेबी soap लिया है, ठीक है। ये बिल्कुल माइल्ड होता है soap, तो हम इसे चेहरे पर भी लगा सकते हैं। इसे हाफ soap को मैंने अच्छी तरह से ग्रेट कर लिया है और उसके बाद जो चावल का पानी है उसमें मैं इस soap को डाल दूँगी। उसके बाद रखेंगे इसे गैस पर और गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे। साबुन दो मिनट में अच्छी तरह से बिल्कुल पिघल जाएगा, इस पानी के साथ मिक्स हो जाएगा। अच्छी तरह से मिक्स करते रहें जैसे कोई भी लम्स न बने। जैसे ही पानी इस तरह से, साबुन इस तरह से मेल्ट हो जाए पानी में, तो हम डालेंगे इसमें लगभग दो चम्मच या तो डालें cornflour या फिर डालें मैदा, जिसे ऑल पर्पस फ्लोर भी कहा जाता है। दोनों में से जो भी चीज़ आपके पास आसानी से अवेलेबल हो, क्योंकि ये दोनों ही चीज़ें चेहरे को टाइट और ब्राइट बनाती है, ठीक है। अब इन दोनों में से जो भी चीज़ आप दो चम्मच डालें, उसके बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करें, थिक बना लें। उसके बाद डालेंगे इसमें एक चम्मच milk powder. Milk powder में लैक्टिक एसिड होता है, ये जो भी डेड स्किन है उसे पूरी निकालता है, ठीक है। तो milk powder डालने के बाद ये कुछ इस तरह क्रीम की तरह दिखेगा। हमें और कुछ चीज़ें ऐड करनी है इसमें। अब इसे जब फ्लेम को पहले बंद कर दें, उसके बाद इसमें डालेंगे या orangejuice या लेमन जूस, दो बड़े चम्मच, जो भी आपके पास आसानी से अवेलेबल हो या जो भी आपको सूट करता हो। मैंने यहाँ पर orangejuice डाली है लगभग दो बड़े चम्मच। orangejuice vitamin C से भरपूर होती है, चेहरे के दाग धब्बे, झुर्रियाँ, पिगमेंटेशन को दूर करती है।
अब जब ये ठंडा हो जाए तो हम इसे एक बाउल में निकालेंगे। इसे किसी कांच की बोतल में भरकर स्टोर करके रख सकते हैं फ्रिज में आराम से 10 से 12 दिनों तक। अब इसमें हम लास्ट में एक चीज़ और डालेंगे जो कि है vitamin e के दो कैप्सूल्स, ठीक है। इसे यूज़ कैसे करना है मैं ये कैप्सूल डालने के बाद आपको बताती हूँ। अगर वीडियो थोड़ा भी यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और subscribe ज़रूर करें, ठीक है। इस तरह दो vitamin e के कैप्सूल डालेंगे। vitamin e चेहरे के झुर्रियाँ, फाइन लाइंस और रिंकल्स को हटाने के लिए बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होता है। इसे अब हम बॉडी या चेहरे दोनों पर भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे लगाना कैसे है, नहाते समय अच्छी तरह से थोड़ा सा इतना सा लेकर भी लगाएंगे तो बहुत ही अच्छी तरह से झाग भी हो जाएगी और पूरी स्किन से डेड स्किन निकल जाएगी, बिल्कुल एक glassskin बन जाएगी ये, ठीक है। और इसमें बहुत ही अच्छी तरह से झाग भी होगी क्योंकि हमने इसमें साबुन डाला है। अब इसे इस तरह से यूज़ करें और फिर मुझे ज़रूर बताएं इसे बनाने के बाद कि इसका रिज़ल्ट आपको क्या मिला। अमेजिंग से अमेजिंग रिज़ल्ट मिलेगा। Thanks for watching. Video देखने के लिए thank you very much. चलिए फिर मिलते हैं ऐसे ही किसी अच्छे से वीडियो में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।